नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कंटोला की सब्ज़ी। कंटोला सब सब्जियों से बहुत ही हेल्दी एक सब्ज़ी होती है और ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो मैंने सोचा आज एक कंटोला की सब्ज़ी आपको बताने जा रही हूँ। तो उसके लिए देखिए इस तरह से एक सब्ज़ी आती है जिसे कंटोला कहते हैं। आप सबने कभी ना कभी तो देखी होगी। और देखिए आप कभी ना कभी तो आप इसने बनाया भी होगा। कंटोला को गुजराती में कंकोड़ा भी कहते हैं। देखिए इस तरह से होते हैं, ऊपर से ऐसा लगता है कि ये कांटे हैं। अब इसे आपको अच्छे से पानी से वॉश कर लेना है और उसके बाद देखिए इसे इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लेना है। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सब्जी होती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने इसे कट कर लिया है। अब मैंने गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई रख दी, एक चम्मच तेल डालेंगे जैसे गर्म हो जाए, एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और दो बारीक कटी हरी मिर्ची। इसे थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद जो हमने ये कंटोला को काट कर रखा था तो सारे कंटोला आपको डाल देने हैं और इसे डालने के बाद आपको इसे अच्छे से भूनना है तकरीबन एक से दो मिनट तक राई जीरे के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो सब्जी है ना बहुत ही सिंपल तरीके से बनती है। इसे आप रोटी के साथ ले, पराठों के साथ ले, खिचड़ी के साथ ले, बहुत बढ़िया लगेगी। एक से दो मिनट भूनने के बाद आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। इन दोनों को अच्छे से कंटोला के अंदर हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसे ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन दो मिनट हो गए हैं। ढक्कन को हम एक बार हटा लेंगे और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। बीच-बीच में आपको चेक भी करते रहना है, इसे मिक्स भी करते रहना है और इसे फिर से ढककर हम पकने देंगे। इसे पकने में चार से पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं लगते हैं। यहाँ पर देखिए चार से पाँच मिनट हो गए, अच्छे से कंटोला पक गए हैं। तो आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक और पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से अंदर तक चले जाए, पक जाए। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। लीजिए तैयार है ये कंटोला की सब्जी, बहुत ही सिंपल और टेस्टी। रोटी पराठे या खिचड़ी के साथ लें। मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।